इस दौर में अपने आप को प्रेजेंट करने के, मार्केट अपने स्किल्स को करने के बहुत से तरीके हैं। पोर्टफोलियो हमेशा आर्टिस्ट्स बनाते होते थे, स्कूल्स में बच्चों के पोर्टफोलियो बनते थे जिसमें कि उनकी सारी आर्ट वर्क जो उन्होंने एक साल के दौरान किए है वो किए जाते थे। अब पोर्टफोलियो जो हैं सब लोग बनाते हैं और वो online पोर्टफोलियो बना के जर्नलिस्ट भी बना सकते हैं, आईटी प्रोफेशनल भी बना सकते हैं, ब्लॉगर्स भी बना सकते हैं, कोई डिज़ाइनर्स हैं वो भी बना सकते हैं। तो पोर्टफोलियो online जो है वो एक इंटरेस्टिंग और नई चीज़ है, मज़े की चीज़ है और बड़े खूबसूरत हैं और बड़े ईजी फॉर्मेट्स हैं। So let's see what this is all about. Portfolio में क्या क्या होता है? आपने जो काम अपने किए हैं, जो आप कर चुके हैं, उसके आप कुछ नमूने पेश कर सकते हैं, चाहे वो ब्लॉग हैं या कुछ और हैं। उसमें आप लिंक्स भी शेयर कर सकते हैं और उसमें आप पीडीएफ फॉर्मेट या इमेजेस को भी शेयर कर सकते हैं। अगर आप डिज़ाइनर हैं और कोई इमेजेस वगैरह हैं वो भी आप डाल सकते हैं। या आपने जो उसको जिस चीज़ को लिखा या तैयार किया उसके प्रोसेस के बारे में भी आप कोई मालूमात उसमें दे सकते हैं, उसके स्टेप्स भी दिखा सकते हैं कि अगर आपने कोई स्कल्पचर तैयार किया है तो वो पहली स्टेज पे कैसा था, दूसरी पे कैसे और तीसरी पे कैसे। या अगर आपने कोई फ़ोटोग्राफ्स को आ, वो किया है, एडिटिंग की है, तो उसको आपने कैसे स्टेप बाय स्टेप लेके चले। So that will be a point of interest for people who are watching it also. Links दे सकते हैं, इमेजेस और मल्टीमीडिया, कोई वीडियो का लिंक है, आपने कहीं प्रेजेंटेशन कोई दी है किसी टॉपिक के ऊपर, वो भी आप उसमें डाल सकते हैं। और फिर जो है ये सारी आपकी एक किस्म का विजुअल रेज्यूमे जो है ये तैयार होगा and this is an additional thing that you can share. और ये आपके एक्चुअल काम का पता देती है, क्योंकि रेज्यूमे में तो आप कह रहे हैं कि मैं ये कर सकता हूँ, मैं कर सकती हूँ या मेरे ये स्किल्स हैं। इसमें आप दिखा रहे हैं कि ये देखो ये मैंने किया। तो you basically justifying what you may have claimed on a resume or in an interview. तो ये एक ये भी एक अच्छी रिसोर्स है और जो अपने आप को अच्छी पॉजिटिव लाइट में प्रेजेंट करने की लाइट हो, वो ऑप्शन हो, उसको हमें यूज़ कर लेना चाहिए। मकसद क्या है इनका? ये this is a long list. Basically मकसद यही है कि आपने अपने आप को शोकेस अपने काम को करना है, आपने फ्यूचर एम्प्लॉयर्स को इंटरेस्ट करना है और online प्रेजेंस आपने बनानी है ताकि, क्योंकि इट्स इम्पॉर्टेंट online प्रेजेंस जो है उससे आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं। कंपेटिटिव मार्केट है, चाहे आपने online असाइनमेंट्स ढूंढनी हो या वैसे किसी एम्प्लॉयर के लिए आ, काम करना हो, हर चीज़ के लिए the market is very competitive and any little thing that you can do to uh, make yourself stand out, you should definitely do it. And these are not complicated options, these are very uh, simple options. और इससे आपको ख़ुद अपने बारे में सोचने का भी वक्त मिलेगा कि अच्छा मैं अपनी कौन सी चीज़ प्रेजेंट करूँ, मैं उसकी थीम की इमेज कौन सी लगाऊँ, और आपका एक पर्सनल ब्रांड आप कैसे कर सकते हैं डिसाइड उसके ऊपर। So these are all opportunities to do that. जब आप पोर्टफोलियो बनाने बैठते हैं तो आपको बहुत सी चीज़ें सोचनी पड़ती हैं and that's also an important exercise in building up yourself.
उसके अलावा ये कौन बना सकते हैं? ये हर शख्स बना सकते हैं जिसका भी कोई काम है डिस्प्ले करने के लिए, सिर्फ राइटर्स के लिए, आर्टिस्ट के लिए नहीं है, वो पिछले वक्तों की बात थी। अब इंटीरियर डेकोरेटर्स बना सकते हैं, ग्राफिक डिज़ाइनर्स, फैशन डिज़ाइनर्स किसी भी किस्म के, ज्वेलरी के, फर्नीचर के, विजुअल आर्टिस्ट कोई भी, स्टूडियोज़ वाले, इवेंट प्लानर्स, रेस्टोरेंट्स वाले, anyone can make portfolio और उसमें अपने हिसाब से वो इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। और क्योंकि उसमें इंफॉर्मेशन क्या आप डालें उसके ऑप्शंस बहुत से हैं, लिंक्स, इमेजेस, ये वो, तो there is some way or the other for everyone to showcase their work. और ये एक किसी ने अपना पोर्टफोलियो बनाया है, उसकी इमेज वैसी आपको इंटरेस्ट के लिए दिखा रहे हैं और you can explore this as well. ये राइटर हैं और उसमें उन्होंने अपना ट्विटर अकाउंट भी बताया हुआ है, लिंक्डइन का भी बताया हुआ है, हाउ टू रीच हर, तो आप उनका काम देख सकते हैं और जो एम्प्लॉयर्स उनको एम्प्लॉय करना चाहते हैं फर्दर उसकी बेसिस पे, तो उनको वो अप्रोच भी कर सकते हैं। तो ये this is further down on the page कि उन्होंने जो आर्टिकल्स लिखे हैं, जो ब्लॉग्स लिखे हैं, जर्नलिस्टिक उनकी एंट्रीज़ हैं, ये सारी there is a whole long list of it. अच्छा, ये पोर्टफोलियो बनाने के अक्सर ऑप्शंस फ्री भी हैं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट डालें अगर या उसके ज़्यादा फीचर्स यूज़ करने के लिए आपको कोई प्रीमियम पे करना पड़ता है, but you can always start it for free, see how it work, see how you like it and then decide कि आप उसको प्रीमियम पे करने की ऑप्शन में इंटरेस्टेड हैं कि नहीं। Happy exploring portfolios.